E point builds a desire for learning.
Hello friends, मैं हूं Avinash dewangan और e point channel में आप सबका स्वागत है। तो thousand solve problem in real analysis के क्वेश्चन नंबर 21 हम देखेंगे और ये क्वेश्चन जो है open set, close set, finite set, infinite set, इससे जो है रिलेटेड क्वेश्चन है। हमारा 20 क्वेश्चन जो है हमने काउंटेबल अनकाउंटेबल सेट पे देखे थे। आज हम नेक्स्ट टॉपिक पे डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, ओपन Closed set इस पे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 21 जो है क्या है हमारे पास, जिसमें हम ये जो है आपका बेसिक क्वेश्चन है जो इंटरवल और क्लोज्ड open set के कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर करेगा, ठीक है, जो कि आगे भी क्वेश्चंस में काम आने वाला है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, every closed interval 0, b is open set और Closed set. हमको बताना है अगर क्लोज्ड इंटरवल है तो वो ओपन होगा कि क्लोज्ड होगा, ठीक है। देखते हैं कुछ रिजल्ट है यहां पर जो आपको याद रखने पड़ेंगे। Union of open sets is open, two open sets है या बहुत सारे open sets है, उसका अगर यूनियन लिए तो भी क्या होगा, ओपन होगा। Second, complement of open set is closed. Open set है उसका अगर कॉम्प्लीमेंट ले रहे हैं तो क्लोज्ड होगा, Closed set है उसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो open set होगा, मतलब उसका अपोजिट होता है, ठीक है, उसका कॉम्प्लीमेंट जो है चेंज हो जाता है, यानी कि ओपन है तो क्लोज्ड हो जाएगा और क्लोज का कॉम्प्लीमेंट ओपन। ये आप याद रखेंगे दो रिजल्ट, ठीक है। अब देखते हैं क्लोज्ड इंटरवल आ गया है, तो हमने एक रियल लाइन ले लिया यहाँ पर, तो इसमें हमने क्लोज्ड इंटरवल यहाँ पर जो है मेंशन किया है ए बी, ठीक है। अब ये बताइए क्लोज्ड इंटरवल है यानी कि ए इसमें मेंशन है, तो इसके बाहर ये क्या है, इसके ओपन इंटरवल्स हो गए। यहाँ पर इंटरवल हमने डिफाइन किया, इधर क्या होंगे लेफ्ट साइड में जो है माइनस इन्फाइनाइट, इधर प्लस इन्फाइनाइट, ठीक है। अब ये दोनों इंटरवल जो है माइनस इन्फाइनाइट टू ए, ये देखिए माइनस इन्फाइनाइट टू ए और यहाँ पर बी टू प्लस इन्फाइनाइट, ये दोनों का यूनियन, क्योंकि हमको इस पार्ट को नहीं लेना है। देखो मेन कॉन्सेप्ट मैं बता देता हूं यहाँ पर, आ, ये जो क्लोज, ये जो इंटरवल बन रहे हैं क्लोज्ड इंटरवल, ठीक है, अगर इसके बाहर के जो इंटरवल्स हैं उसको हमने ओपन बता दिया, ठीक है, इसका कॉम्प्लीमेंट जो है इस, ये इसका कॉम्प्लीमेंट होगा, ये ए बी है तो इसको छोड़ के जो बाहर के जो एरिया है वो कॉम्प्लीमेंट होंगे, तो ये इसका कॉम्प्लीमेंट हुआ। इसको अगर ओपन बताएंगे तो ये क्लोज हो जाएगा, अगर इसको क्लोज बताएंगे तो ये ओपन हो जाएगा। इस कॉन्सेप्ट पे आपको सॉल्व करने हैं, ठीक है। तो ये दो इंटरवल हमने लिया, ये इंटरवल और ये इंटरवल। देखिए अब दोनों का यूनियन, अब हमको पता है ये क्या है, ओपन इंटरवल है, ठीक है। ये आपको ओपन इंटरवल या open set कह सकते हैं, बहुत सारे एलिमेंट्स आ रहे हैं इसमें। तो ये जो है आपका open set है और ये भी क्या है आपका open set है। तो यूनियन ऑफ open set क्या होते हैं? Open set होते हैं। क्लियर? अब देखिए ये दोनों जो open set है इसका हमको रिजल्ट क्या मिल गया? Open set मिल गया इनका यूनियन, ठीक है। अब ये दोनों क्या चीज है? इसका कॉम्प्लीमेंट है, किसका? इस क्लोज्ड इंटरवल का कॉम्प्लीमेंट है। तो कॉम्प्लीमेंट जब ओपन आ गया तब क्या होगा? Complement of open set is closed. तो जो हम set लिए हैं, ये, ये जो set है हमारा, ये इंटरवल जो यही set है हमारा, वो क्या होगा? Closed set होगा। क्लियर हुई बात? इसके कॉम्प्लीमेंट की यूनियन को हमने ओपन बता दिया, या इसके जो कॉम्प्लीमेंट है उसको हमने ओपन बता दिया, तो ये क्या हो जाएगा? क्लोज्ड हो जाएगा। क्लियर हुई बात? ठीक है। तो आज के क्वेश्चन में यही था जो क्लोज्ड इंटरवल पे हमने डिस्कस किया, क्लोज set पे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखते हैं इसी कॉन्सेप्ट पे कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके बेसिक जो कॉन्सेप्ट है उसको आप क्लियर करेगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।